कानपुर दिहाज जन्पत में अधिकारियों की लापरवाई गौशाला में सलरक्षित गौवन्ज पर पड़ रही है भारी शाशन के लाग प्रयासों के बाबजूद गौशाला की स्तिती में सुधार नहीं हो रहा है जन्पत की गौशाला गौवन्ज के लिए कबर कहा बनती जा रही है गौशाला में प्रयाप्त भूसा, चोकर, वदाना की उपलबता के बाबजूद के अटेकर लाही का भूसा खिला रहे है जिससे लगातार गौवन्जों की गौशाला में मौत हो रही है सरवन खेड़ा की कर्सरा ग्राम पंचेट की अस्थाई गौशाला में भी लाही का सूखा भूसा खाकर एक गौवन्ज की मौत हो गई जबकि कई गौवन्ज की हालत खराब है जहां गौशाला में सूखा लाही का भूसा खिलाया जा रहा है लेकिन जिम्मेदार अधिकारी गोशाला की ववस्तात दुरुस्त होने का कागजों पर दावा कर रहे हैं। पर दुरुसे काम करने वाले चार ही। को लोग में देखे नहीं कि ये मर गई वह गई वह सुगे आते हैं, अज गेरा बजी के बाद रहुक्ति प्लगाने के ऊटेंगे मौला और ये का रही है। पहले नहीं पहले से चोकर चूनी और हरी बर्ची मोगरा नहीं की बिजली बिल की समस्था से छुटकार आपाई ए सोलर सिस्टम लगाई ये जी हां आपके लिए बेहत आसान हुआ सोलर सिस्टम लगवाना संपर्ख करें एमेटी एलेक्ट्रोनिक्स कॉर्पोरेशन प्रश्ना नगर मत्रा जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसका अरुवाई 25 परसेंट का रिटर्ण है इसके हिसाब से दिखा जाये तो जो लागत आप लगा रहे हैं वो लागत आपकी चार साल में निकल आई